ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. Kahani Kursi Ki में बात करेंगे uttar pradesh की, जहां bjp की जीत का रथ रोकने का सपना देख रहे अखिलेश यादव अब माफिया के सहारे हैं। 2024 की जंग जीतने की कोशिश वो इसके जरिए कर रहे हैं। अखिलेश यादव की एक तस्वीर पर यूपी का सियासी पारा हाई हो गया है। 2019 में bsp के टिकट पर सांसद बने afzal ansari की बेटी के शादी समारोह में अखिलेश यादव पहुंचे। अकेले नहीं गए, चाचा शिवपाल यादव को साथ लिया, पार्टी के कई विधायकों को साथ में लिया। अब सवाल यह है कि जिस mayawati की पार्टी से afzal ansari गाजीपुर से चुनाव जीते थे, वो mayawati तो शादी में नहीं गई, लेकिन अखिलेश यादव पहुंच गए। तो क्या अखिलेश यादव अब एक बार फिर मुस्लिम वोट बैंक के लिए मुख्तार की शरण में चले गए हैं? यानी अगर उन्हें गाजीपुर जीतना है, गाजीपुर के आसपास की सीटों को जीतना है, तो क्या एक बार फिर जो अखिलेश यादव हैं वो माफिया का सहारा लेंगे? राहुल जी, ये एक्सपेरिमेंट अखिलेश यादव का उन्हें फायदा पहुंचाएगा या नुकसान पहुंचाएगा?
देखिए, जो samajwadi party की पूरी राजनीति है वो इसी पर निर्भर करती है कि वहाँ पर मुस्लिम और यादव वोट जो है उनके साथ रहे। साथ में जो पिछला एक्सपेरिमेंट अखिलेश यादव ने एक बार करने की कोशिश की थी, वो ये करने की कोशिश की थी कि जो पिछला एक्सपेरिमेंट हुआ था कि samajwadi party और जो bsp है वो एक साथ जब आए थे तब जो फ़ायदा उनको हुआ था, उसके बाद अखिलेश यादव, हमने देखा अभी जब सीटों के बंटवारे की बात हो रही थी तो अखिलेश यादव ने ये कहा, उनकी पार्टी ने कहा कि हम bsp अगर साथ आती है तो हम इस गठबंधन में शामिल नहीं होंगे। उसका कारण भी देखिए इसी तरह का था कि bsp ने जो था वो मुस्लिम वोटों को अपनी तरफ रिझाना शुरू कर दिया था, जो कि samajwadi party को बिल्कुल रास नहीं आ रहा था। उन्होंने मुस्लिम कैंडिडेट्स खड़े करने शुरू कर दिए थे, जिससे अखिलेश यादव को ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं samajwadi party का जो कोर वोट बैंक है वो उठ के bsp के साथ जाएगा। और ये देखने में भी मिला था कि bsp को जो पिछला फ़ायदा हुआ था लोकसभा चुनाव में, उसमें भी देखने को मिला था कि मुस्लिम वोट जो है bsp के साथ गया था, जिसके कारण उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ था। तो ऐसे में अखिलेश यादव को अपनी पार्टी की जो आगे का प्रॉस्पेक्ट है वो हिलता हुआ दिखाई दे रहा था। और अब जो अखिलेश यादव की कोशिशें हैं मुस्लिम समुदाय को अपने साथ लेने की, वो और बढ़ती हुई आपको दिखाई देंगी।
और इस कोशिश में अगर माफिया का समर्थन भी लेना पड़े, माफिया के साथ भी रहे samajwadi party, तो ये भी क्या samajwadi party को मंजूर होगा समीर जी?
देखिए, samajwadi party की जब से स्थापना हुई है उसके बाद से तो जितने यूपी के अपराधी रहे वो samajwadi party और मुलायम सिंह के साथ जुड़े रहे। मुलायम सिंह की राजनीति का बढ़ने का बड़ा एक ग्राफ ये भी रहा कि जितने अपराधी थे वो मुसलमान रहे हैं या किसी और उसके रहे, वह सब samajwadi party के साथ जुड़े रहे। अमर सिंह खुद ऐसे लोगों को ढूंढ ढूंढ कर लाते थे samajwadi party में और टिकट दिलवाते थे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब अखिलेश यादव इस बात को जानते हैं कि जब यादव वोट बैंक उन्हें वोट करता है तो मुसलमान का वोट बैंक किसी भी स्थिति में न तो कांग्रेस के पास जाए और न mayawati के पास जाए। तो उनका पूरा फोकस है कि अमवा समीकरण जो uttar pradesh के अंदर है वो पूरा उन्हें इकट्ठा होकर वोट कर रहा है। वैसे भी uttar pradesh के अंदर है मुस्लिम बड़ा वोट बैंक है। अखिलेश नहीं चाहते कि वो किसी तरह से मुसलमान का वोट बैंक टूटे और किसी अन्य दल में जाए और उन्हें उसका नुकसान उठाना पड़े। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने एमवा समीकरण को देखते हुए वह मुस्लिम समाज को मैसेज देना चाहते हैं कि आज भी उनके साथ अगर कोई खड़ा हुआ है uttar pradesh के अंदर तो वह samajwadi party खड़ी हुई है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि इसी को देखते हुए अखिलेश यादव मैसेज देना चाहते हैं। और आप देखिएगा 2024 के जब लोकसभा चुनाव आएंगे, अखिलेश यादव ज़्यादा से ज़्यादा मुस्लिम सीटों के ऊपर मुस्लिम मुद्दा उतारेंगे और संदेश देने की कोशिश करेंगे कि अगर कोई योगी को रोक सकता है और भारतीय जनता पार्टी को कोई चुनौती दे सकता है तो वह samajwadi party है, इसलिए आप हमें वोट कीजिए। मुझे लग रहा है अपने वोट बैंक को बचाने के लिए और मुस्लिम वोट बैंक को अपनी ओर लाने के लिए अखिलेश यादव इस तरह की का प्रचार और इस तरह के कार्यक्रम में जाकर संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं।
तो पूरी पूरी कोशिश मोदी को हराने की है। मोदी को हराने का जो सपना है वो इंडिया अलायंस देख तो रहा है, लेकिन आपसी कलह इंडिया अलायंस की खत्म नहीं हो पा रही है। बिहार में गठबंधन का पेंच अभी सुलझा भी नहीं, अब नीतीश ने एक और कदम आगे बढ़ाते हुए कैंडिडेट का ऐलान करना शुरू कर दिया है। नया फसाद शुरू हुआ है सीतामढ़ी सीट को लेकर। कौन कितनी सीट से चुनाव लड़ेगा यह भी फाइनल नहीं हुआ, कौन किस सीट से लड़ेगा यह भी फाइनल नहीं हुआ, लेकिन संयोजक ना बनाए जाने से नाराज नीतीश ने सीतामढ़ी से देवेश चंद्र ठाकुर को अपनी पार्टी की तरफ से उम्मीदवार बना दिया है। अब कल है गठबंधन के अंदर भी है और बाहर भी है, क्योंकि खबरें ये आ रही हैं कि इस ऐलान के साथ ही आरजेडी ने भी अपनी तलखियां दिखाना शुरू कर दिया है। क्या ये बड़बोलापन या पहले से ही उत्साहित होकर किसी भी सीट पर अपने कैंडिडेट का ऐलान कर देना संगीत जी भारी पड़ सकता है इस गठबंधन को, खासकर बिहार में?
देखिए, नीतीश जी बहुत tejashwi yadav के कदम से और लालू प्रसाद की राजनीति से बहुत खफा हैं अंदर से। हालांकि ये सामने आकर के उन्होंने कुछ कहा नहीं है, लेकिन सिर्फ एक जगह नहीं है, वो सिर्फ सीतामढ़ी का मामला नहीं है। उन्होंने मुंगेर से ललन सिंह का नाम भी ऐलान कर दिया है लगभग, और जो है और तो और अरुणाचल में रिज्जू, किरण रिजिजू के खिलाफ भी उन्होंने अपने कैंडिडेट की घोषणा कर दी है। बिहार तक यदि सीमित रहते तो मुझे लगता है कि उतनी राजनी, उतना राजनीतिक कयास नहीं लगाया जाता, लेकिन जब जाकर के उन्होंने यदि अरुणाचल में ही भी अपना कैंडिडेट पहले ही ठोक दिया है तो एक प्रकार से नीतीश ने नीतीश जी ने ये संदेश देना शुरू कर दिया है कि हम हम जो है वो बिल्कुल खुश नहीं हैं और हम अकेले चलने के लिए भी तैयार हैं। ये कितना हो पाता है आने वाले दिनों, और इसका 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 इस इसके परिणाम स्वरूप आपने तुरंत देखा होगा कि मीडिया में खबरें आने लगी कि लालू प्रसाद यादव जी ने rahul gandhi से बात किया है, श्रीमती सोनिया गांधी से बात किया है, मल्लिकार्जुन खड़गे से उन्होंने बात की है और कहा है, दबाव बनाने की कोशिश की, अखिलेश यादव से बात किया है, ममता बनर्जी से भी बात करने की बात आई कि भाई जो है वो नीतीश जी को जो है वो संयोजक का पद दिया जाए। ये भी हुआ, बीच में निकल करके आया कि जो है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो है वो ये मामला तय हो जाएगा, लेकिन ये संभव नहीं हो पाया है। तो तलखी दोनों पार्टियों के बीच में बढ़ी है, कमी नहीं है, क्योंकि नीतीश को ये पता है कि उनकी सरकार तोड़ने का काम जो है वो ललन सिंह ने, ने किया है, और ललन सिंह ऐसे ही नहीं किए हैं, वो लालू प्रसाद की राजनीति के राजनीतिक षड्यंत्र के तहत किया है।
जी। ठीक।
इसलिए लालू प्रसाद यादव की पार्टी के साथ उनकी तल्खी इस समय बहुत बढ़ी हुई है। सीटों का तालमेल हो पाता है या नहीं हो पाता है, मीडिया में बातचीत आ रही कि दोनों के बीच में ये हो चुका है कि 16-16 सीटों पर लड़ेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ये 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 जो है वो सच खबर है।
हम्म। सीट शेयरिंग पर एक साथ बैठ नहीं पा रहे। हम्म। बिल्कुल खुलकर बिहार में तो कम से कम ये देखने को मिल रहा है कि nitish kumar नाराज तो हैं और उनकी इस नाराजगी को कैसे अब इंडिया अलायंस दूर करेगा ये बड़ा सवाल है। लेकिन इन सबके बीच एक और कंफ्यूजन है पूरे के पूरे इंडिया अलायंस को, और वो है अयोध्या में रामलला के मंदिर में जाना है या नहीं जाना है। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। रामलला भव्य मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं और इसको लेकर विश्व हिंदू परिषद पूरे जोर शोर से तैयारी कर रहा है। राम मंदिर ट्रस्ट के स्थायी सदस्य कामेश्वर चौपाल ने बताया कि बिहार के सीएम nitish kumar और आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव को भी पत्र लिखा गया है। वो समय देंगे तो निमंत्रण दिया जाएगा, लेकिन अभी तक जवाब आया नहीं है। कामेश्वर चौपाल ने बताया कि nitish kumar और लालू यादव को निमंत्रण देने के लिए समय मांगे, एक सप्ताह का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक समय नहीं मिला है। ऐसे में यह साफ हो गया है कि नीतीश और लालू रामलला के दर्शन करना ही नहीं चाहते हैं।
हमारे साथ है राम जन्मभूमि ट्रस्ट के सदस्य कामेश्वर चौपाल। कामेश्वर जी, आप लोग आमंत्रण लगातार दे रहे हैं, nitish kumar और लालू यादव को भी आप लोगों ने आमंत्रण दिया, क्या उन्होंने सहमति दी? क्या वो कार्यक्रम में आएंगे? अभी क्या स्थिति है?
आमंत्रण दिया नहीं है। आमंत्रण देने के लिए हमने पत्र में दिया है कि आप समय दें तो आके आपसे मिलें, लेकिन पत्र का अभी तक कोई जवाब नहीं मिला है। अब इनके पत्र के जवाब के इंतज़ार में लंबे काल हो गए। आज मैं फिर से वापस जा रहा हूँ, अब अन्य स्थानों पर भी जाना है। जब वो हमारे कार्यालय को सूचित करेंगे तो हमारा कोई न कोई कार्यकर्ता जाके आमंत्रण देगा। हम चाहते हैं कि राम के इस प्रतिष्ठापना में संपूर्ण देश प्रसन्नता व्यक्त करे और उसमें सम्मिलित हो।
तो आप लोग निमंत्रण देने के लिए समय मांग रहे हैं अभी?
ऐसा है, सम जन सामान्य व्यक्ति तो है नहीं मुख्यमंत्री जी, विशिष्ट नागरिक हैं देश के, और विशिष्ट नागरिक हैं मुख्यमंत्री जी बिहार के। उनके घर में ऐसे घुस जाएंगे तो, तो कानूनी कार्रवाई हो जाएगी भाई, इसलिए अनुमति लेके ही जाना पड़ेगा। और लालू जी के घर और उनके घर हम लोगों ने संदेश भी भिजवाया है, वहाँ पर मैंने अपने हस्ताक्षर से चिट्ठी भी भिजवाया है कि आप समय दें तो हम लोग आकर के आपको निमंत्रण दें। अभी तक कोई समय नहीं मिला है, इसीलिए अब हम लोग मान के चलते हैं कि एक सप्ताह में उनको फुर्सत नहीं हुई तो शायद वो इस मन मस्तिष्क में भी नहीं है कि राम का दर्शन करने जाए।
देवेंद्र, सीट शेयरिंग तो बहुत बड़ी बात है, अभी ये नहीं तय कर पा रहे हैं कि इनविटेशन लेना है कि नहीं लेना है, और इनविटेशन जिनको मिल गया है उन्हें जाना है या नहीं जाना है, ये तक तय नहीं हो पा रहा है इंडिया अलायंस से।
अपरा जी, बिहार में सीट शेयरिंग वाली अगर बात कर लें तो उसमें कोई बहुत बड़ी समस्या बिल्कुल नज़र नहीं आ रही है, ना ही कोई संभावना है। बिहार में जेडीयू आरजेडी की जो समस्या है वो बिहार की सरकार को लेकर है, लोकसभा चुनाव को लेकर नहीं। दूसरी चीज़ जो सीतामढ़ी के बारे में आपने बताया, सीतामढ़ी में ऑलरेडी जो सांसद हैं जेडीयू के सुनील कुमार पिंटू, वो bjp के ही विधायक रहे हैं, bjp के ही नेता रहे हैं और bjp ने क्योंकि सीतामढ़ी सीट कोटे के तहत एक नंबर्स के तहत जेडीयू के पास जा रही थी, तो इसलिए अपना कैंडिडेट दिया था। सिंबल सिर्फ जेडीयू का था, अन्यथा वो bjp से ही लगातार जुड़े रहे हैं। और उस लिहाज से देवेश चंद्र ठाकुर को कुछ महीने पहले nitish kumar ने कहा था और पिछली बैठक में सार्वजनिक तौर पर उन्होंने इस बात को कह दिया। उससे बहुत ज़्यादा बिटवीन द लाइन्स पढ़ने वाली स्थिति नहीं है। लेकिन राम मंदिर वाली स्थिति देखें तो इसमें समझा जा सकता है कि कैसे संभव है कि nitish kumar या लालू प्रसाद यादव इस कार्यक्रम को लेकर अपनी कोई पोस्चरिंग भी करें। nitish kumar तो इतना बचते हैं कि पिछले दिनों जब मोतिहारी में महामहिम राष्ट्रपति का कार्यक्रम था तो वहाँ पर उस कार्यक्रम में जितने लोग मौजूद थे उनको भगवा कलर का साफा पहनाया जा रहा था। जब nitish kumar से कोशिश की गई बंद कमरे में उनको भी एक साफा देने की, तो उन्होंने हाथ में लेकर उसको किनारे रख दिया, जबकि उस कार्यक्रम में जो सरकारी लोग थे वो भी पहन रहे थे उस चीज़ को।
जी।
तो उससे आप समझ सकती हैं कि ऐसी चीज़ों से अयोध्या में भव्य राम मंदिर के कार्यक्रम में nitish kumar को जाना हो, भले ना भी जाएं तो भी उन सदस्यों को अपने घर बुलवा लें और वो एक फोटो ऑप का मौका दें, ऐसा वो करते ही नहीं चाहेंगे।
हम्म।
और लालू प्रसाद यादव का तो सवाल ही नहीं पैदा होता।
देखिए, कोई एक मुद्दा नहीं है, बाकी तमाम स्टेट्स में भी इंडिया अलायंस के बीच में ए, एक मैं महाराष्ट्र की खबर जरा पहले बता दूं, क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले महाराष्ट्र में भी सियासी हलचल तेज हो गई है।
मैं मैं एक इसमें छोड़ा।
विरासत की जंग में शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले ने अपने चचेरे भाई अजीत पवार पर हमला बोल दिया है। सुप्रिया ने कहा कि एनसीपी का अजीत गुट चाहे जो भी कहे, विरासत आगे ले जाने का अधिकार मुझे है, विरासत पर किसी और का अधिकार नहीं है। तो ये सुप्रिया सुले की तरफ से कहा गया है। अपनी पार्टी को लेकर वो अपना अधिकार जरूर इस पर जता रही हैं और कह रही हैं कि ये हक सिर्फ मेरा है कि मैं पिता की विरासत को आगे लेकर जाऊं। समीर जी,
बिल्कुल सुप्रिया सुले ये कह सकते हैं, लेकिन आखिरकार जनता निर्णय करेगी, मतदाता निर्णय करेगा कि विरासत, राजनीतिक विरासत शरद पवार की अजित पवार के पास वो देना चाहती है या सुप्रिया सुले के पास देना चाहती है। मुझे लग रहा है यह विरासत की लड़ाई थी जिसके कारण इस पार्टी के अंदर टूट हुई है। शरद पवार अपनी बेटी को राष्ट्रवादी कांग्रेस का अध्यक्ष बनाना चाहते थे, अजित पवार नहीं चाहते थे कि सुप्रिया सुले पार्टी के अध्यक्ष बने और पार्टी की कमान मेरे हाथ में आए।
हम्म।
जब शरद पवार इसके तैयार नहीं हुए तो अजित पवार ने अपने विधायकों के साथ बगावत कर दी और भारतीय जनता पार्टी के सरकार में शामिल हो गए महाराष्ट्र के अंदर। मुझे लग रहा है यही लड़ाई है जो राष्ट्रवादी के टूट का कारण बनी और आगे भी यह लड़ाई होने वाली है। मुझे ऐसा अब लगता है कि यह पार्टी पूरी तरीके से अजित पवार के कब्जे में चली गई है। चुनाव आयोग के अंदर मामला है जो किसी भी समय इसका निर्णय आ सकता है। मुझे लगता है इसी पंद्रह दिन के अंदर उसका निर्णय आएगा। यह तय है कि शरद पवार का चुनाव चिन्ह जो पार्टी है वो अजित पवार के पास जाने वाली है, जैसे उद्धव ठाकरे से छूटकर एकनाथ शिंदे के पास गई है, वैसे ही राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद पवार के हाथ से निकल के अजित पवार के पास जाने वाली है।
हम्म।
सुप्रिया सुले भले ही कहते रहे कि अपने पिता की राजनीतिक विरासत वह संभालेगी, मुझे ऐसा लगता है कि राजनीतिक रूप से अगर देखा जाए तो बहुसंख्यक विधायक और सांसद अजित पवार के साथ है और जमीन स्तर के जो कार्यकर्ता है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के वह भी अजित पवार के साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म।
ऐसे में सुप्रिया सुले के बहुत मुश्किल होगा कि आगे वह शरद पवार की विरासत को आगे बढ़ाए। मुझे लग रहा है ये अजित पवार के पास जा चुकी है।
बिल्कुल, लेकिन पोजीशनिंग की जाएगी, नैरेटिव भी करा जाएगा और ये बताया जाएगा कि कौन सी पार्टी असली है, जैसा उद्धव ठाकरे करते हुए नजर आते हैं। बहुत शुक्रिया आप, आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए।